याज्ञवल्क्य स्मृति से आज हम सीमा विवाद प्रकरण को शुरू करने जा रहे हैं। सीम्नो विवादे क्षेत्रस्य सामंताः स्थविरादयः गोपाः सीमा कृषाणाश्च सर्वे चा वन गोचरा। अगर सीमा का विवाद हो जाए, अब ये सीमा का विवाद गाँव के संदर्भ में भी हो सकता है, किसी के खेत के संदर्भ में भी हो सकता है, इसके कई सारे संदर्भ हो सकते हैं। तो सीमा विवादे क्षेत्र से क्षेत्र से तो आप जानते खेत को कहा जाता है, सामंता तो आप सामंत की मदद ले सकते हैं, सामंत की मदद ली जा सकती है। और किसकी मदद ले सकते हैं? स्थविरादया, जो बड़े बूढ़े हैं गाँव के, उनकी मदद ली जा सकती है। गोपाह, गाय चराने वालों की मदद ली जा सकती है। सीमा कृषाणाश्च, और जो सीमावर्ती लोग होते हैं, जो उसके आसपास जिनके खेत खलिहान हों, उनकी मदद ली जा सकती है। सर्वेचा वन गोचरा, और जो वन में रहने वाले हैं उन लोगों की मदद ली जा सकती है। देखिए, यहाँ बात चल रही है गाँव के विभाजन की। अगर मान लीजिए कोई ये कहता है कि ये तहसील है और इस तहसील के अंदर ये गाँव लगता है, ठीक है साहब, इस तहसील में ये गाँव लग गया, लेकिन इसका बॉर्डर क्या है, इसकी सीमा क्या है? तो आजकल तो जो क्षेत्रपाल वगैरह होते हैं उनके पास ये सारी चीजें होती हैं। हमारे यहाँ गुजरात में उसको तलाटी बोलते हैं, तो तलाटी के पास वो सारे डेटा होते हैं कि भाई यहाँ से यहाँ तक, और ये सर्वे नंबर और ये रकबा नंबर और ये इसमें होगा, और ये सर्वे नंबर रकबा नंबर दूसरे उसमें जाएगा। अभी जो जनगणना होगी उसमें सबसे ज़्यादा इस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है। तो अगर उस संदर्भ में कोई विवाद हो, देखिए उस समय इस प्रकार की चीज़ें नहीं हुआ करती थी, तब ना तो गूगल मैप थे, आज तो आप गूगल मैप पे ये चीज़ें देख सकते हैं, आज तो बहुत सारे रास्ते हैं, लेकिन तब जब ये चीज़ें नहीं थी तो उस समय पे किस किस की मदद ली जा सकती थी? तो सबसे पहले कहा सामंता, सामंत की मदद ली जा सकती थी। स्थविरादया, स्थविर कहते हैं जो बड़े बूढ़े होते हैं उनको स्थविर कहा जाता है। गोपा, गाय चराने वालों को बराबर मालूम रहता है कि ये इधर, ये इधर, ये ऐसे है, ये ऐसे है। सीमा कृषाणाश्च, और जो सीमावर्ती किसान होते हैं उनको भी मालूम रहता है। मतलब कई जगह पे इसमें क्या है कि अगर डिस्ट्रिक्ट की सीमा होती है तो वहां तो किसी नदी को लेकर के सीमा बनाई जाती है कि भाई ये नदी है, ये पर्वत है, इसका ये चोटी है, इसकी ये है, और इसके इधर ये है, इसके उधर वो है, इस प्रकार से बना दिया जाता है।
अगर आप शहर में जाएँ तो वहाँ पुलिस स्टेशन की सीमाएँ अलग अलग की जाती हैं। तो उसमें रोड के द्वारा विभाजन कर दिया जाता है। भाई ये रोड जो है ना तो इस रोड के इधर ये पुलिस स्टेशन है, इस रोड के इधर ये पुलिस स्टेशन है। मेरी कॉलेज एक बिल्कुल चौराहे पे, यानी हमारे कॉलेज का एक बॉर्डर चौराहे पे लगता है, और अगर बीच चौराहे पे हम खड़े हों तो वहाँ तीन पुलिस स्टेशन लगते हैं। यानी हमारी कॉलेज एक पुलिस स्टेशन में है और चौराहे के राइट साइड पे दूसरा पुलिस स्टेशन है और लेफ़्ट साइड पे दूसरा पुलिस स्टेशन है। तो तीन पुलिस स्टेशन की सीमाएँ वहाँ लगती हैं। अगर कोई घटना बन जाए उस चौराहे पे तो वो आदमी दो चार घंटे तो इसी चक्कर में बढ़ा रहे कि हम कौन से पुलिस स्टेशन में जाएँ। और एक पुलिस स्टेशन में जाएगा तो वो कहेगा उस पुलिस स्टेशन में चले जाओ और वो कहेगा वहाँ चले जाओ। तो ये सीमा निर्धारण के लिए किन किन चीज़ों का उपयोग पहले किया जाता था उसकी चर्चा चल रही है। नये युरेनम सीमानाम स्थलांगार तो सद्रुमयी सेतु वाल्मीकि निम्नास्थि चैत्यादि उपलक्षितम। देखिए जो बात हमने अभी कही थी, उसी बात को ये कह रहे हैं। नए युह यानी निश्चित करना चाहिए, एनम सीमा नाम सीमा कन जो करना है उसको निश्चित करना चाहिए। स्थलांगार तुषद्रुमयी ही, स्थल किसी भूमि विशेष की कोई बहुत बड़ा पत्थर इस प्रकार से रखा हो जिसको कोई हला नहीं सकता है। अब कोई छोटा सा पत्थर पड़ा हो और आप कहें कि साहब ये है निर्धारण किया गया, दूसरे दिन बच्चे खेलते खेलते हैं उसको उठा के दूसरी जगह रख दें तो तो सीमा निर्धारण नहीं चलेगा ना। तो इसलिए कहा है कोई ऐसा स्थल, कोई ऐसी जगह जिसमें परिवर्तन ना हो सके, अंगार, कोयला वगैरह के द्वारा। और फिर कहते हैं तुषद्रुमयी ही, तुष यहाँ इसका अर्थ बुश दिया गया है, और द्रुम वृक्ष को कहते हैं, ये तो आप जानते हैं। सेतु पुल को कहा गया है। वल्मीक, वल्मीक भी आपको मालूम है, सर्प वगैरह के रहने की जो जगह होती है, या हमारे यहाँ गुजरात में उदय बोलते हैं, अपने यहाँ दीमक बोलते हैं, उसके इस प्रकार के वो बन जाते हैं। इस प्रकार की जो कुछ चीजें हैं उन चीजों के आधार पे इसमें गड्ढे भी हो सकते हैं, इसमें और क्या कहा है, वल्मीक निम्न का अर्थ हुआ गड्ढा, स्थि चैत्य अस्थि है, निम्न के बाद अस्थि है, अस्थि का अर्थ होता है हड्डी, चैत्य यानी कोई पुराने जमाने का कोई मंदिर या उसका कुछ इस प्रकार का निशान हो, आद्य ही उपलक्षितम, आदि के द्वारा इसका उपलक्षण करना चाहिए, यानी इसका निर्धारण करना चाहिए। अब देखिए इन सब चीजों को समझ लीजिए, ये इतना आसान नहीं है जितना बोल दिया। पत्थर की बात तो समझ में आ गई कि कोई ऐसा स्थल है जिस स्थल की वजह से आपने एक विभाजन कर दिया कि ये जगह है, इसके इधर ये, इसके जगह।
लेकिन इसमें जो अंगार कहा है, अंगार का क्या अर्थ है, कोयले का क्या अर्थ है? तो कई बार क्या होता है कि जो हमारे यहाँ शवदाह वगैरह किए जाते हैं, इसके लिए एक स्थान विशेष होता है। गुजरात में तो बहुत अच्छी व्यवस्थाएँ हैं। मैंने उत्तर प्रदेश में इस प्रकार की व्यवस्थाएँ कहीं नहीं देखी हैं। मैं पहली बार सावली में जब जॉब करने गया और मैंने वहाँ पे एक बहुत सुंदर श्मशान देखा तो हमारे एक मित्र थे जी के याग्निक, इकोनॉमिक्स के प्रोफेसर थे। उनके पिताजी बहुत अच्छे संस्कृत के विद्वान, राष्ट्रपति पुरस्कार उनको मिला था। और वो याग्निक साहब और हम वहाँ पास में एक माता जी का मंदिर है, वहाँ तक जाया करते थे, चलते चलते कभी कभी जाते थे। तो कहते यार ये श्मशान घाट, ये श्मशान भूमि ऐसी है कि इसको देख के मरने का मन हो जाए। मतलब श्मशान भूमि इतनी सुंदर बनी हुई थी कि मरने का इच्छा हो जाए कि चलो यार यहाँ जलने को मिलेगा तो मर जाते हैं। तो ये इस प्रकार की भी अगर कोई बात करे, उत्तर प्रदेश में तो कई बार क्या होता है कि अपने खेतों में ही लोग बाग जलाते हैं, अपने अपने खेतों में अगर कोई किसी घर परिवार की, की मृत्यु हो गई तो अपने खेत में जा करके उसका अंतिम संस्कार वगैरह करते हैं। लेकिन इस प्रकार का जहाँ एक ही स्थान पे चलता रहा हो तो वहाँ वो जमीन इस प्रकार की हो जाती है, अगर बहुत अच्छा श्मशान नहीं बनाया गया है, कि वो एक निशानी हो जाती है कि हाँ भाई ये ऐसा है। कोई वृक्ष भी हो सकता है, कोई मतलब पूरी वृक्ष की लाइन भी हो सकती, या कोई एक वृक्ष भी हो सकता है जो ये निर्धारित करे कि भाई ये वृक्ष जो है इस गांव की सीमा में है और इस वृक्ष के आगे ऐसे कोई तालाब हो सकता है, इसलिए नीचे कहा है निम्न, यानी गड्ढे, गड्ढे का अर्थ यहाँ तालाब लिया जाएगा। सेतु, कोई पुल वगैरह हो सकता है। और वाल्मीकि जो है ये ज्यादातर जहां सर्प वगैरह अपने बिल बना लिया करते ना, उस जमीन को न तो किसान जोतता था, उस जमीन को न तो किसान जोता करता था और ना ही उस जमीन पे कुछ और, यानी ना कोई वहां बैठने उठने जाता है क्योंकि सर्प का भय लगता है, न बच्चे वहां खेलने जाते हैं। मुझे बराबर याद है कि मैं बहुत छोटा था तो हमारे मामा के यहाँ इस प्रकार की एक जगह थी, तो अगर कभी घर पे पता चल जाए कि हम लोग खेलते खेलते वहां गेंद चली गई या कोई चीज चली गई और उसको उठाने चले गए, तो भी घर पे पिटाई होती थी कि तुमको कितने बार बोला वहां नहीं जाने का है, उस जगह पे नहीं जा सकते हो। तो बच्चे भी उस चीज को डिस्टर्ब नहीं करते, बड़े तो वैसे ही डिस्टर्ब नहीं करते उस चीज को। तो इस प्रकार की जो जो स्थिर चीजें हैं उनको आप सीमांकन के लिए आ, क्या कहा है, उपलक्षितम, उपलक्षण उसका कर सकते हैं, यानी उसका आप आधार बना सकते हैं, ये इसका अर्थ हुआ। सामंतावा समग्रामा चत्वारो अष्टौ दशापि वा रक्तस्रग वसना सीमाम नयेयुः क्षिति धारणम। तो ये कहते हैं कि सामंत लोग जो होते हैं, वो इस चीज़ का निर्णय कर सकते हैं कि भाई ठीक है, हमने कह दिया तो ये सीमा तो ये सीमा। वो कहते हैं कि गुजराती में मारते हैं कि बच्चे के साहेब नो साहेब कौन? हम हिंदी में बोले तो साहब का साहब कौन, यानी राजा का राजा और कौन? राजा ने एक बार निर्णय दे दिया तो फिर वो फाइनल हो गया। तो इस प्रकार से हो सकता है। लेकिन अगर आपको कोई सीमा का चिन्ह नहीं मिलता है, आप ये तय नहीं कर पा रहे हैं कि भाई यहाँ कोई वृक्ष भी नहीं है, यहाँ कोई तालाब भी नहीं है, यहाँ पे और कोई चीज़ नहीं है, तो ऐसी स्थिति में या तो राजा कहते अथवा चत्वारो अष्टौ दशापिबा, चार आठ या दस, चार आठ या दस लोग जो हैं रक्तस्रग वसना, लाल वस्त्र पहने, लाल माला हो उनके गले में, सीमाम नयेयुः क्षितिधारिणः, ऐसे लोग जो हैं वो सीमा का निर्धारण कर सकते हैं। इसके लिए आ, क्या क्या कहा है? रक्त स्रग वसना, लाल कलर का वस्त्र हो और स्रग माला को बोलते हैं चंदन वगैरह, क्षितिधारिणा, क्षिति कहते हैं मिट्टी को, क्षिति जल पावक गगन समीरा, पंच रचित है अधम शरीरा, तुलसीदास ने लिखा। तो क्षिति का अर्थ होता है मिट्टी। तो ऐसे लोग लाल वस्त्र पहनेंगे, सिर पे मिट्टी धारण करेंगे और फिर वो चल के जाएँगे और जहाँ जहाँ से वो जाएँगे उसके आधार पे सीमा का एक निर्धारण होगा कि भाई यहाँ से यहाँ, यहाँ से ये यहाँ गए, यहाँ से, फिर वो जो कर देंगे वो फाइनल आपको मानना पड़ेगा। ये एक विधि है, एक परंपरा है और इस विधि परंपरा का फिर सब लोग स्वीकार किया करते थे। अनृते तु पृथक दंड्याः राजा मध्यम साहसम अभावे ज्ञातृ चिन्हानाम राजा सीम्नः प्रवर्तितः। अब मान लीजिए कि सीमा का निर्धारण आपने छह आठ लोगों पे छोड़ दिया, दस लोगों पे छोड़ दिया, अब कोई ऐसी पहुँची हुई माया हो जो उन दसों लोगों से मिल जाए जाके और उनसे ये कहे कि यार हम आपको बड़ा फ़ायदा करवा देंगे, लेकिन आप इस सीमा के विभाजन में हमारे पक्ष में, यानी जब चलो तो एक खेत उधर से निकल लो यार, तुम्हें तो चल के ही जाना है, लेकिन तुम जहाँ से चले जाओगे वो सीमा निर्धारित हो जाएगी। तो अनृते तु पृथक दंडा रागना मध्यम साहसम। अगर ये झूठ सिद्ध हो, यानी उन लोगों ने गलत सीमा का निर्धारण किया हो तो भी, और उनने सीमा का निर्धारण किया है और मानने वाले उस सीमा को नहीं मान रहे हैं तो भी, दोनों स्थितियों में राजा को मध्यम साहसम, मध्यम साहस वाला दंड देना चाहिए। अब ये मध्यम साहस दंड क्या है? आचार अध्याय अगर आप देखेंगे तो वहाँ पे ये मध्यम दंड कहा गया है कि मध्यम दंड किस प्रकार का होता है। अभावे ज्ञातृ चिन्हा नाम राजा सीमनी प्रवर्तिता। फिर ये कहते हैं कि अगर जाति के लोग ज्ञाति ज्ञातृ चिन्हा नाम अभावे, अगर जाति के लोग कोई इसका निर्धारण नहीं कर सकते हैं या पहले से जो निर्धारित हैं ऐसे कोई निशान आपको नहीं मिल रहे हैं। मान लीजिए कि आपने एक लेख उठा करके देखा और उस लेख में लिखा है कि देखिए आज भी जब दस्तावेज़ वगैरह होता है तो चतुर्भुज लिखना पड़ता है कि इसके पूर्व में क्या है, इसके पश्चिम में क्या है, इसके उत्तर में क्या है, इसके दक्षिण में क्या है, सारी चीजें लिखी जाती हैं। अब अगर मान लीजिए लिखा पढ़ी जो है कभी 20-50 वर्ष पहले की हो, अब 20-50 वर्ष बाद, अभी मैं एक बात बताऊँ कि एक जमीन का दस्तावेज देखने बैठे तो उस पर लिखा था कि पीछे इस प्रकार का एक खुला प्लॉट है, वहाँ इस समय गए तो वहाँ एक अपार्टमेंट खड़ा हुआ है। अब अगर वो अपार्टमेंट खड़ा हुआ है तो हम तो खुला प्लॉट है तो उसका तो कुछ भी हो सकता है ना। अब आप खुला ही प्लॉट प्लॉट ढूंढते रहें तो फिर तो वो काम नहीं हो पाएगा। तो इसलिए अगर कोई चिन्ह नहीं मिलते हैं तो राजा सीमा प्रवर्तिता, तो राजा के पास ये अधिकार है कि वो सीमा का निर्धारण कर सकता है। ये बात पहले भी हम देख चुके हैं। आराम मायतन ग्राम निपानोद्यान वेस्मसु एस एव विधिर्गेयो वरसाम्बु प्रवहादिषु। देखिए ये जो चीजें खेत के निर्धारण के लिए कही गई हैं, आराम, आराम किसको बोलते हैं, कोई बताएगा?
उद्यान को बोला जाता है, बगीचे को बोला जाता है। हनुमता हता राम, सीता हर्ष मुपागता। हनुमता हता राम, सीता हर्ष मुपागता। रुदंती राक्षसा सर्वे, हा हा राम हता हता। है? हनुमान ने हनुमता हता राम, हनुमान ने आराम को तोड़ दिया, यानी पुष्प वाटिका को उजाड़ा तो सीता हर्ष मुपागता, सीता प्रसन्न हो गई। रुदंती राक्षसा सर्वे, हा हा राम हता हता, हाय हमारा आराम यानी बगीचा उजाड़ दिया गया, उद्यान उजाड़ दिया गया। लेकिन जब हम शब्द सा उसको बोलते हैं तो ऐसा लगता है कि हनुमता हता राम, हनुमान ने राम को मार दिया, सीता हर्ष मुपागता, सीता बड़ी प्रसन्न हो गई, राक्षस रोने लग गए कि हाय राम मारे गए, हाय राम मारे गए। तो इस प्रकार से हम लोग जब, आप तो खैर संस्कृत पद्धति के पढ़े हुए विद्यार्थी हैं, इसलिए आपने भी ऐसा कभी ना कभी किया होगा कि हम अंताक्षरी खेला करते तो फिल्मी गीतों की नहीं होती थी। उस अंताक्षरी में या तो श्लोक बोले जाते थे या सूत्र बोले जाते थे। हम गुरुकुल में जब पढ़ते थे तो अंताक्षरी में दो ही चीजें अलाउ होती, सूत्र और श्लोक, तीसरा कुछ नहीं। हाँ, सूत्र में तर्क संग्रह के जो हैं वो भी सूत्र माने जाते हैं, और पाणिनि के अष्टाध्यायी के हैं वो भी सूत्र माने जाते हैं। अगर हम कारिकाएँ बोलते हैं तो वो भी सूत्र में गिनती होती है उनकी, या श्लोकों में गिनती हो जाती है। आप वेद के मंत्र बोल सकते थे, वेदों के या रघुवंश वगैरह के श्लोक बोल सकते थे, रामायण के, महाभारत के श्लोक आप बोल सकते, श्रीमद् भगवत गीता के श्लोक बोल सकते। तो हम अंत्याक्षरी भी इनसे खेला करते थे, और जब इनसे आप अंताक्षरी खेलेंगे तो स्वाभाविक है कि बहुत कुछ आपको तैयार करना पड़ेगा। और अंत्याक्षरी इतना अच्छा गेम है कि इसमें हारना किसी को अच्छा नहीं लगता है, जीतने में सबको आनंद आता है इसमें। तो बड़ी तैयारियाँ करनी पड़ती थी। तो और उसके बाद कभी जब लोगों के बीच में थोड़ा हँसी मजाक मस्ती करनी हो तो ऐसे श्लोक काम आते हैं। तो आराम का अर्थ होता है उद्यान। आयतन, आयतन किसको कहते हैं? जिसको आप चबूतरा वगैरह कहते हैं ना, इस प्रकार की जो जगह होती है उसको आयतन कहा जाता है। दूसरे ढंग से अगर हम देखें तो ग्राम, गाँव के हिसाब से इसकी चर्चा अगर की जाए तो गाँव में दो प्रकार की जमीन होती सबके पास। एक तो घर होता है उनका, और दूसरा बाहर, घर से बाहर कोई ना कोई उनके पास इस प्रकार की जगह होती है जहाँ या तो उनके पशु वगैरह बांधे जाते हैं, या वो इस प्रकार की बैठक व्यवस्था अपनी कर लेते हैं कि गाँव के चार लोग आए गए तो वहीं बैठते हैं, वहाँ उनकी मजमा लगता है, कई बार ताश वगैरह भी खेले जाते हैं। तो लगभग सबके यहाँ इस प्रकार की जगह हुआ करती है।
तो उसको भी बैठक बोला जाता है तो उसको आयतन कहा गया है। तो उद्यान की बात हुई, आयतन की बात हुई, ग्राम, गाँव की बात हुई, इसे निपान निपान कहते हैं जो जल का स्थल होता है। जल का स्थल का अर्थ है कुआँ हो सकता है या बावड़ी हुआ करती थी। कुआँ और बावड़ी के बीच का अंतर किसी को मालूम है? गुजरात में वाव बोलते हैं, कुआँ और वाव, इन दोनों के बीच का अंतर किसी को मालूम है? हाँ, कुआँ जो होता है वो इस तरीके का होता है कि उसमें से रस्सी से पानी निकालना पड़ता है, और वाव जो होती है उसमें कई बार इस प्रकार, हाँ, उसमें इस इस प्रकार से सीढ़ियाँ होती हैं कि आप नीचे पानी तक सीढ़ियों से पहुँच सकते हैं, तो उसको वाव बोला जाता है। ये एक बेसिक अंतर जो है पाया जाता वो ये है। तो यहाँ निपान में दोनों का समावेश हो जाता है, ठीक है ना। निपानोद्यान, देखिए यहाँ फिर से उद्यान बताया है। पहले आराम कहा था और अब उद्यान कहा। आपने कहा कि आराम का अर्थ उद्यान है, तो ये उद्यान कहाँ जाएगा? तो आराम का अर्थ हम करेंगे बगीचा, और उद्यान होता है जिसको आप पार्क वगैरह बोलते हैं ना, जिसमें बच्चे लोग खेला करते हैं, उनका क्रीड़ा स्थल जो होता है उद्यान में उसका समावेश होगा। और आराम में जो आप खेत में कई बार आम का बगीचा लगा लिया, गुजरात में तो चीकू के भी होते हैं, और इस प्रकार के जो बगीचे बनाए जाते हैं। हमारे यहाँ अगर आप कोस्टल एरिया में चले जाएं, समुद्र के किनारे के एरिया में चले जाएं, तो नारियल के भी बहुत बड़े बड़े बाग हुआ करते हैं, तो उनको हम आराम कह सकते हैं। इसलिए मैंने यहाँ आपको आराम के साथ में पुष्प वाटिका की बात की थी। है वेस्मसु, वेस्म तो आप जानते हैं कि घर को कहा जाता है। एस एव विधिर् के, यही पद्धति रहेगी उनके निर्धारण की भी, जो पद्धति ऊपर क्षेत्र के निर्धारण के लिए कही गई है। वर्षाम्बु प्रवाहादिषु, और ये बड़ा महत्वपूर्ण है, वर्षा के जल निकास की, वर्षाती जल के निकास का जो रास्ता होता है उसके विभाजन में भी ये बड़ा महत्वपूर्ण है। मुझे तो कई बार गाँव की जो संरचना होती है ना, उस संरचना में ये वर्षा के जल के निकास वाला मुद्दा जो है बड़ा गजब का लगता है। मतलब पूरा घर आपका अलग है और वर्षा का पानी किसी और के घर में से निकल के जा रहा है। कभी बुजुर्गों ने जब छत बनाई तो उन्होंने जिस तरफ ढाल कर दिया, अब उस तरफ किसी और का घर बन गया है ना, तो भी आपका पानी, बोले हमारा पनारा तो यहीं गिरेगा, हमारा पानी तो यहीं गिरेगा। अभी तो एक विवाद ऐसा देखा मैंने, अपने परिवार की बात है, कि वो कहते कि नहीं पानी यहीं गिरेगा। उन्होंने कहा कोई बात नहीं, एक पाइप तो लगा दो कम से कम उसको नीचे गिरने के लिए। बोले पाइप नहीं लगाएंगे, हमारा पानी तो खुला ही गिरेगा। तो उन्होंने कहा कि लाओ पाइप हम लगवा दें, आप खर्चा मत करो। बोले नहीं, हम पाइप नहीं लगाने देंगे। अब ये जो जिद है ना, ये बड़ी गलत जिद होती है।
तो ऐसा तो कैसे आप कर सकते हैं कि किसी के घर में पानी गिर रहा है और आप कह रहे हैं वो पानी हम खुला ही गिरने देंगे, हम उसको मतलब ऊपर से पाइप नहीं लगाएँगे। अरे जब पाइप नहीं हुआ करते तो खुला गिरा करता था, लेकिन अब जब व्यवस्थाएँ तो उन व्यवस्थाओं का लाभ तो लेना चाहिए ना। जब नहीं था तब व्यक्ति चल के ही चल जाया करता, फिर साइकिल से जाने लग गया। अब आजकल तो मोटरसाइकिल पे बैठता है, कार में बैठता, भुर्र करके उड़ जाता है। अब आपको कि नहीं साहब हम तो पैदल ही चलेंगे, आपको पैदल ही चलना पड़ेगा। तो ये तो कुछ स्वीकार करने वाली बातें नहीं होती हैं। तो इन सब में इसलिए खास उल्लेख किया है कि वर्षाम्बु प्रवाहादिषु, वर्षाम्बु का जो प्रवाह है, वर्षा के जल का जो निकासी है, इन सब के निर्धारण में भी यही नियम काम करेंगे। मर्यादाया प्रभेदे चा सीमातिक्रमणे तथा क्षेत्रस्य हरणे दंडा अधमोत्तम मध्यमा। अब देखिए यहाँ पे मर्यादाया प्रभेदे, मर्यादा का उल्लंघन किया जाए। मर्यादा आप समझ पा रहे हैं किसको कहा जा रहा है? खेत की बात चल रही है तो मर्यादा किसको कहा जाएगा? हाँ बिल्कुल सही है, हाँ उसको ही मर्यादा बोला जाता है। देखिए, हाँ मैण बोलते हैं हिंदी में, तो वो जो मैण होती है उसको मर्यादा कहा जाता है। देखिए मर्यादा शब्द कितना महत्वपूर्ण है। मर्यादा या प्रभेद। अब इसमें क्या होता है कि कई बार कुछ होशियार किसान होते हैं ना, वो थोड़ा थोड़ा मेण को काटते चले जाते हैं और अपनी जगह हर एक फसल के बाद तीन इंच बढ़ाते हैं, और ऐसे करते करते वो सामने वाले के खेत में मेण बढ़ती चली जाती है। तो वो कहते कि मर्यादा या प्रभेदे, अगर कोई मर्यादा को तोड़ता है, सीमातिक्रमणे तथा, और सीमा का अतिक्रमण करता है, क्षेत्रस्य हरणे, या किसी के क्षेत्र का हरण करता है। देखिए तीन चीजें अलग अलग हैं, एक है मर्यादा तोड़ना, एक है सीमा का अतिक्रमण करना, और एक है क्षेत्र का हरण करना। सीमा का अतिक्रमण क्या है? सीमा का अतिक्रमण कई बार सरकारी संपत्ति में अधिक किया जाता है। देखिए पड़ोसी तो अपना खेत जोत रहा है तो वहाँ तो सीमा का अतिक्रमण नहीं हो पाता है, लेकिन कई बार क्या है कि बगल में से रोड जा रहा है तो रोड मार्जिन की जो जगह है उनने कहा अरे यार जोत लो साले को, होगा सो देखा जाएगा, जब कोई आएगा तब फोड़ देंगे। इसको सीमा अतिक्रमण में आप ज्यादा समझ सकते हैं। जो पहले जमाने में भी जब रोड नहीं हुआ करते थे ना, तो भी एक गाँव से दूसरे गाँव में जाने के लिए वो बैलगाड़ी जा पाए उसके लिए कुछ इस प्रकार के रास्ते बने होते थे।
इन सब जगहों पे सीमा अतिक्रमण ज़्यादा होता है कि वहाँ उसको ज़्यादा जोत लिया, उसको खींच लिया, उसको ये कर लिया तो ये सीमा अतिक्रमण कहा जाएगा। मर्यादा प्रभेद दो लोगों के बीच में होगा। क्षेत्र से हरणे, किसी के क्षेत्र, खेत पे ही कब्जा कर लिया कि लो, ये तो पूरा हमारा ही है। दंडा अधम उत्तम मध्यमा। तो इसमें अधम, उत्तम और मध्यम तीन प्रकार के दंड का विधान किया गया है। यानी मर्यादा प्रभेद किया है तो उसको अधम दंड दिया जाएगा, सीमातिक्रमण किया उसको उत्तम दंड दिया जाएगा, और क्षेत्र से हरणे मध्यम दंड दिया जाएगा। ये तीनों का क्रम है और उसी प्रकार से किया जाएगा। न निषेध्योल्पवाधस्तु सेतु कल्याणकारक। हाँ जी। हाँ। अंतिमम वाक्यम। क्षेत्रस्य हरणे दंडा दंडा अधम उत्तम मध्यमा। इन तीनों में, यानी मर्यादा प्रभेद में, सीमा अतिक्रमण में और क्षेत्र के हरण में, तीन प्रकार के दंड का प्रोविज़न किया गया, अधम, उत्तम और मध्यम। मैंने ये कहा कि अधम मर्यादा प्रभेद के लिए है, उत्तम सीमा अतिक्रमण के लिए है और मध्यम क्षेत्र के हरण के लिए है। अब ये दंड हैं कौन कौन से, इसके लिए हमें आचार अध्याय देखना पड़ेगा कि अधम दंड क्या है, उत्तम दंड क्या है और मध्यम दंड क्या है, ठीक है? आगे चलते हैं, न निषेध्यो अल्पवाधस्तु, सेतु कल्याणकार कहा, पर भूमि हरन कूपा, स्वल्प क्षेत्रों बहुदका। भाई, अगर कोई आपकी ज़मीन में कुआँ खोदने लग गया तो आप उसको रोक नहीं सकते हैं, उसको मना नहीं करेंगे आप। अगर कहीं कोई सेतु बनाया जा रहा है तो आप उसके लिए उसको रोकेंगे नहीं। आजकल भी इस प्रकार के नियम है कि अगर आपके यहाँ से रोड निकल के जा रहा है, आप कह रहे कि नहीं साहब, हम तो अपनी ज़मीन नहीं देंगे तो ऐसा चलने वाला नहीं है। गवर्नमेंट ने इस प्रकार के नियम किए हुए हैं कि आपकी ज़मीन आपसे ज़बरदस्ती ले ली जाएगी। कभी कोई पुल बनना हो, अब देखिए शहरों में जब पुल बन जाते हैं ना तो पुल के बराबर नीचे जो दुकानें आ जाती हैं, वो सब बेकार हो जाती हैं। कभी वो लाखों रुपए की दुकानें रहती हैं, लेकिन एक बार ब्रिज बन गया और ऊपर से वो ब्रिज निकल गया तो नीचे के हिस्से की जो दुकानें होती हैं, अगर पुराना मार्केट है वो मार्केट उसी रूप में तो अलग बात है, नहीं तो वो सारी दुकानें ऐसी हो जाती हैं, आदमी वहाँ से पुल पे चढ़ा, उस साइड निकल गया, बीच की दुकानें तो सब ऐसी ही रह जाती हैं। तो यहाँ कहते हैं कि ना निषेध्यो अल्पबाधस्तु, ऐसी स्थिति में जहाँ पे इस प्रकार के कुछ कार्य किए जा रहे हो, कल्याणकार का सेतु, कल्याणकारी सेतु बनाया जा रहा हो, कूपा पर भूमि मरन, दूसरी की ज़मीन में कुआँ बनाया जा रहा हो, तो भी न निषेध्य, उसका निषेध नहीं करना चाहिए, उसको रोकना नहीं चाहिए। स्वल्प क्षेत्रों बहुदका, क्योंकि आपकी ज़मीन थोड़ी जाती है, लेकिन उसका लाभ बहुत मिलता है। यानी जल प्राप्त होता है तो जल पे तो किसी एक का अधिकार नहीं वहाँ पे माना गया है। तो कई लोग उसमें से पानी पिएँगे, ये करेंगे, वो करेंगे। तो इस प्रकार से अगर कोई कुआँ खोदा जा रहा है तो आपको ज़मीन अपनी तरफ़ से दे देनी चाहिए, उसका विरोध नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसमें आपको हानि कम होती है। ज़मीन तो थोड़ी सी जाएगी, लेकिन इसमें बहुत से लोगों का भला होता है और उसका पुण्य लाभ जो है आपको भी मिलता है। ये एक अर्थ इसका किया गया है। बहुदका का अर्थ ये भी है कि जल तो मिलेगा, लेकिन वो जल जो है बहुत कल्याणकारी है, बहुतों का कल्याण करेगा। और जब लोगों का कल्याण होगा और आपकी ज़मीन के माध्यम से होगा तो उसका लाभ आपको, पुण्य लाभ आपको मिलता है। इस चीज़ को आप मान के चलें। चलिए तो आज साठ श्लोक तक हमने देखा है इसको। अभी कितना है? चलिए, दो श्लोक रह गए, इसको पूरा करते हैं। इकसठ बासठ तो सीमा प्रकरण पूरा हो जाएगा। स्वामी नयो निवेद्यव क्षेत्रे सेतुम प्रवर्त प्रवर्तयेत उत्पन्नम स्वामिनो भोग तदभावे महीपते। अगर किसी ने मालिक से पूछे ही नहीं और उसकी ज़मीन में क्षेत्रे सेतुम प्रवर्तते, सेतु वगैरह का निर्माण करवा दिया तो उसमें से जो भी प्राप्ति होगी उस पर मालिक का अधिकार होगा। यानी ज़मीन मेरी है और आपने वहाँ पे कुछ इस प्रकार का काम करवा दिया। देखिए, यहाँ सेतु शब्द का अर्थ सिर्फ़ पुल आप नहीं करेंगे, एक कैनाल भी हो सकती है, एक नहर के साथ जो कुलाबा वगैरह रखा जाता था ना उस समय, अब तो मुझे पाइप कहते हैं, पहले कुलाबा वगैरह बोला करते थे। तो क्या है कि सेतु उसको किस लिए कहा गया है? सेतु कहते हैं जो दो स्थानों को जोड़ता है, जो दो स्थानों को जोड़ता है। अब मान लीजिए मेरा खेत बीच में पड़ता है और किसी का खेत मेरे खेत के बाद पड़ता है और उसको पानी वहाँ तक लेके जाना है, तो उसको सेतु की आवश्यकता पड़ेगी, जिसको आज की तारीख में हम नाली बोलते हैं, कहीं उसको कैनाल बोलते हैं, कहीं पाइप से ये पानी ले जाया जाता है। तो अगर ऐसा कुछ किया गया है और स्वामी से पूछा नहीं गया है, स्वामी नेयो अनिवेद्य, स्वामी को बिना बताए ही क्षेत्र उसके खेत में सेतुम प्रवर्तयेत, अगर किसी ने सेतु का निर्माण कर लिया है, उत्पन्नम स्वामिनो भोगस तद भावे महीपते, तो उसमें जो कुछ भी प्राप्ति होगी उसका भोग स्वामी बिल्कुल कर सकता है।
बनाने वाले को उसका लाभ कभी नहीं दिया जाएगा। यानी जिसने बनाया है वो उसका अधिकारी कभी नहीं माना जाएगा। जो उसके यहाँ जल जाता है, जाए, नहीं पहुँच रहा, हमारे यहाँ आया, हम उसका उपभोग कर रहे हैं, हम तो उपभोग करेंगे, कोई हमें रोक नहीं सकता है। फालाहतमपि क्षेत्रम ना कुर्यादियो न कारयेत स प्रदाप्य कष्ट फलम क्षेत्र मन्येन कारयेत। भाई, अगर हमने किसी को जोतने के लिए खेत दिया हुआ है, है? उसने फालाहतमपि, कभी तो उस खेत को जोता ना कुर्यादियो कार्य, लेकिन उसके बाद न तो वो उस पर खेती कर रहा है, ना किसी के पास से खेती करवा रहा है। अब जो ज़मीन हमने उसको दी थी खेती करने के लिए, वो खुद तो कर नहीं रहा, दूसरे उससे करवा नहीं रहा है। सा प्रदाप्य कष्टफलम क्षेत्रम अन्य कारयेत, वो खेत हम किसी और को दे देंगे और उसके पास से उसका काम करवाएँगे, और जितना उस खेत में उपज होगा वो मालिक को प्राप्त हो। फिर से समझ लीजिए इस चीज़ को। अगर मान लीजिए मालिक ने खेत जोतने के लिए किसी को दिया है, अब वो जोत भी नहीं रहा है और जुतवा भी नहीं रहा है, तो मालिक को तो नुकसान है। ऐसे में मालिक वो खेत दूसरे को जोतने के लिए देगा, लेकिन चूँकि किसी के साथ इस चीज का निर्धारण हो गया था कि भाई आप ऐसा करोगे और ऐसा हमें मिलेगा, तो वो कहेगा कि ये तो साहब हमारे पास लिखा पड़ी, इसकी पट्टा हुआ है इतने टाइम के लिए, तो उस टाइम पे उस पट्टे का स्वीकार नहीं किया जाएगा। हां, एक चीज संभव है कि अगर वो कार्य करवाता है तो उसको उसका भाग मिलना चाहिए, अगर नहीं करवाता है तो स्वामी का उस पर अधिकार होता है। और वो कहे कि नहीं हम जोतने भी नहीं देंगे, तो भैया जितना तय हुआ था हमें देते रहो, मत जोतो। तो दोनों ही बातों का उल्लेख यहां पे किया गया है कि अगर कोई व्यक्ति उस खेत को नहीं जोतता है तो स्वामी को जितनी उसकी उपज है वो देता रहे, ये नहीं कह सकता इस बार तो खेत में कुछ हुआ ही नहीं, ये नहीं वो कह के हट नहीं सकता है। और या फिर स्वामी किसी और के पास से उस खेत को जुतवा सकता है। तो ये कुछ सीमा विवाद प्रकरण है। क्या नाम था इसका? सीमा विवाद प्रकरण था ना। तो ये यहां पे पूर्ण होता है। हम्म, कोई प्रश्न है तो आप पूछ सकते हैं।